हेलो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको IRCTC वेबसाइट के मास्टर लिस्ट में नाम ऐड करने का पूरा प्रोसेस बताऊंगा। नाम पहले ऐड कर लेने से तत्काल टिकट मिलने की चांस बढ़ जाती है। चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। IRCTC वेबसाइट ओपन कर लेंगे हम। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा आपके सामने।
नीचे कोने में होम के बगल में माई अकाउंट लिखा है, उस पर हम क्लिक करके अपना यूज़र आईडी, पिन और कैप्चा कोड फिल करके अपना आईडी लॉगिन कर लेंगे। चलिए हम अपना आईडी लॉगिन कर लेते हैं।
पिन और कैप्चा कोड सही सही फिल करना है, जिस जिस तरह से दिया है उसमें वैसे ही फिल करना है। चलिए हम फिल कर लिए हैं, इसको लॉगिन कर लेते हैं। हमारा आईडी वेरीफाई हो रहा है। चलिए वेरीफाई होने के बाद से आपको हम दिखाते हैं। चलिए वेरीफाई हो गया। फिर से हम माई अकाउंट पे क्लिक करेंगे। माई अकाउंट पे क्लिक करने के बाद से आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। My profile IRCTC e wallet, उसके नीचे My मास्टर लिस्ट, उस पर हम क्लिक करेंगे। देखिए हम पहले से दो आदमी का ऐड कर रखे हैं My मास्टर लिस्ट में नाम। अब उसके ऊपर कोने में ऐड पैसेंजर पे क्लिक करेंगे। ऐड पैसेंजर पे क्लिक करने के बाद से कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। पैसेंजर डिटेल, पैसेंजर टाइप, उसके नीचे नॉर्मल लिखा है, नॉर्मल पे नॉर्मल रहने देंगे। उसके नीचे नाम फिल कर लेंगे, उसके नीचे डेट ऑफ बर्थ फिल कर लेंगे और उसके नीचे जेंडर लिखा है, जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके नीचे बर्थ प्रेफरेंस लिखा है, यानी कौन सा सीट आपको चाहिए, तो हम उसको सेलेक्ट करके अपर लोअर मिडिल जो भी सीट हमें चाहिए, विंडो साइड, ये जितना भी सीट है सब इसमें लिखा हुआ है, आप जो चाहिए वो सिलेक्ट कर लेंगे। उसके नीचे मील प्रेफरेंस लिखा हुआ है, उसको हम veg, non veg, no food, जो भी खाना आपको चाहिए उसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। हम उसको नो फूड पे कर देते हैं। उसके नीचे आईडी कार्ड टाइप लिखा है, उसको सेलेक्ट करके हम अपना आईडी चूज कर लेंगे। जो भी आईडी हम अपना पास में लेके जाना चाहते हैं उस आईडी को हम सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम अपना आधार कार्ड, आधार आईडी सेलेक्ट कर लेते हैं। चलिए हमने आईडी सेलेक्ट कर लिया है आधार। अब आधार सेलेक्ट करने के बाद से आधार का नंबर मांग रहा है, आधार कार्ड का। चलिए हम आधार कार्ड का नंबर अपना फिल कर देते हैं इसमें। आप जिसका नाम मास्टर लिस्ट में ऐड करेंगे उसका आधार कार्ड फिल कर देंगे। हम अपना फिल कर रहे हैं, इसको नहीं फिल करना आप।
चलिए हमारा आधार कार्ड फिल हो गया। इसके नीचे ऐड पैसेंजर लिखा हुआ है, ऐड पैसेंजर पे हम क्लिक करेंगे। ऐड पैसेंजर पे क्लिक करने के बाद से आपके सामने कंफर्मेशन मैसेज ऐसे कुछ दिखाई देगा। Passenger detail added successfully okay कर देंगे। ओके करने के बाद से आपके सामने कुछ ऐसा दिखाई देगा, या तो सक्सेस होने के बाद से हरा ट्रिक लग जाएगा। अभी हमारा पेंडिंग में दिखाई दे रहा है, पेंडिंग में दिखाई देता है। कुछ देर बाद रिफ्रेश कर देंगे। रिफ्रेश करने के बाद से सक्सेस हो जाता है, नहीं तो दोबारा अपडेट मांगता है तो हम अपडेट कर देते हैं। अपडेट करने के बाद भी सक्सेस हो जाता है। चलिए हम अपना रिफ्रेश कर देते हैं। रिफ्रेश कर, कर दिया हमने, आप देख सकते हैं। रिफ्रेश करने के बाद से ऊपर अभी जो हमने ऐड किया एरो का निशान दिखाई दे रहा है, वो हरा ट्रिक लग गया है। चलिए दोस्तों हम वापस आ जाते हैं। यही जानकारी हम आपको इस वीडियो में देना चाहते थे। अगर वीडियो में जानकारी हमारी अच्छी लगी हो तो दोस्तों हमारे चैनल को कर ले सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन भी दबा लें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you all friends.